तो गाइस और तुम लोग तुम लोगों का फिर एक बार स्वागत हो चुका है तुम्हारे फेवरेट चैनल RishiRich में। तो आज हम लोग यहाँ पे एक सिंपल सा पर बहुत बढ़िया दिखने वाला एक Wooden House बनाने वाले हैं, क्योंकि हम बहुत सारे लोग Wooden House तो बनाते हैं पर वो बहुत सिंपल सा दिखता है। तो ये देखो, अब मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ कि वो वाले Wooden House के लिए जो आज हम लोग बनाने वाले हैं उसके लिए क्या-क्या मटेरियल लगने वाला है। तो बहुत ईजी सा है, ये सारी चीज़ें तुम लोग बहुत ईजीली अपने survival world में ले सकते हो। और जो मैं डेकोरेशन के लिए यूज़ कर रहा हूँ वो तुम लोग अगर यूज़ नहीं करना चाहते तो उसके बदले कोई और सामान लगा सकते हो, क्योंकि इसमें से एक दो सामान ऐसा है जो कि बहुत मुश्किल से मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक पिलर बना लेते हैं जो कि 10 ब्लॉक की हाइट में, और तुम लोग इस पूरे घर को टेन क्रॉस फाइव में, मतलब इतनी सी जगह में बना सकते हो। तो अभी फटाफट से ये 10 ब्लॉक्स वाला पिलर मैं बना लेता हूँ, और उसके सामने हम लोगों को फिर से 2 ब्लॉक्स लगाने और तीसरे ब्लॉक में फिर से एक और पिलर बनाना है। तो ये टोटल में इसका 4 ब्लॉक्स लेंथ हो चुका है। तो फटाफट से ये भी पिलर हम लोग बना लेते हैं। ये भी 10 ब्लॉक नीचे हम लोगों को लगाना है। और यहाँ पे मैं देखो एक डार्क ओक यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे डार्क कलर चाहिए, और उसके बाद बाकी वाला घर बनाने के लिए हम लोग नॉर्मल वाला oak planks यूज़ करेंगे। तो ये डार्क और लाइट का कॉम्बिनेशन मैं बना रहा हूँ। तुम लोग अगर इसको पूरा एक ही में बना सक चाहते हो तो वो भी बना सकते हो। तो अभी चलो यहाँ से उस पिलर के बाद तुम लोगों को 8 ब्लॉक्स लगाने, यानी वो पिलर छोड़ के 8 ब्लॉक्स लगाने, बीच में गैप 8 ब्लॉक्स की होनी चाहिए। और फिर, फिर से 9th block से तुम लोगों को नीचे 10 ब्लॉक वाला पिलर लगाना है। अब ऐसे ही मैं चौथा पिलर भी बना लेता हूँ और सबको ज्वाइन कर लिया है। यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो मैंने सारे चारों चार पिलर को ऊपर से ज्वाइन कर लिया है और ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अभी ऊपर ना हम लोगों को डिजाइन करनी है, तो एक एक ब्लॉक छोड़ के हम लोग फिर से दो दो ब्लॉक्स बीच में डार्क ओक लगा देंगे, तो ऐसा एक डिजाइन लगेगा। तो ये भी मैं फटाफट से कर लेता हूँ। ऐसे तुम लोगों को आराम से तुम लोग एक एक ब्लॉक छोड़ के तीनों तरफ करना है। ये थोड़ा सा कुछ गड़बड़ हो गया, एक मिनट मैं देख लेता हूँ। यहाँ पे पिलर तो मैंने छोटा तो नहीं बना दिया, नहीं सही तो लग रहा है। अच्छा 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 याद आया याद आया। चलो बीच में तुम लोगों को 2 लगाने हैं ताकि ये बराबर से इवन हो जाए, क्योंकि ये 9 ब्लॉक्स की हाइट है ना, अगर 10 होता तो ये आराम से हो सकता था। अभी वैसे ही तुम लोगों को यहाँ पे करना है, ऊपर एक जोड़ के लगाना है और फिर, फिर से एक एक ब्लॉक छोड़ के लगाना है। तो ऐसे ही मैं दूसरे साइड भी कर लेता हूँ फटाफट से और फिर तुम लोगों से मिलता हूँ। तो यहाँ पे देखो मैंने सारे तरफ वो डिज़ाइन बना लिए है, कुछ इस तरह से दिख रहा है। अभी ये अपने पिलर्स बहुत सही तरीके से बन चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, बीच का जो मेन हमारा घर बनने वाला है उस पर काम शुरू करते हैं। तो अभी सबसे पहले हम लोग यहाँ पे oak planks ले लेते हैं, यानी कि जो भी लाइट कलर तुम लोग चूज करोगे, अगर ये दोनों अलग-अलग कलर करोगे तो बहुत बढ़िया लगेगा, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। तो अभी हम लोगों को काम लाइट कलर से करना है। तो यहाँ से मैं जो नीचे डर्ट ब्लॉक्स है वो निकाल देता हूँ और फटाफट से यहाँ पे अपने oak planks लगा देता हूँ, जैसे इस तरह से।
अभी हम लोगों को आगे घर के लिए काम शुरू करना है। तो यहाँ से अभी हम लोगों को पिलर लगाना शुरू करना है। तो यहाँ पे मैंने चार ब्लॉक्स हाइट का एक पिलर बनाया है। वैसी जो एंड में हम लोग एक मतलब एक प्लैंक जो बाहर लगाया मैंने, उस तरफ फिर से एक चार ब्लॉक का पिलर बनाना है। अब वैसे ही हम लोगों को साइड में पिलर बनाते हुए जाना है। और इसका क्या करना है पता है, देखो तुम्हारा जो पिलर है ना, जो डार्क ओक वाले पिलर है, उनसे एक ब्लॉक की गैप रख के तुम लोगों को बनाना है। और अभी मैंने ये दोनों तरफ बना लिया है और वैसे ही अब मैं ऊपर तक एक पिलर बना लेता हूँ। तो तुम लोग इसको देख सकते हो कि तुम लोग सारे तरफ एक एक ब्लॉक की गैप रख रहे हो, जो डार्क पिलर है और वो जो लाइट पिलर है, समझ रहे हो। बहुत ईजी है, तुम लोग ईजिली ये घर को बना सकते हो। अभी फिर से एक और साइड की तरफ हम लोगों को पिलर बना है, मतलब तुम लोग इसको एक क्वेश्चन मार्क के डिजाइन में बनाने वाले हो, देख रहे हो। ऐसी दोनों तरफ तुम लोगों को सेम ही करना है, इसको भी एक ब्लॉक की हाइट गैप तक रखना है मतलब। अभी इन सबको हम लोगों को ज्वाइन करना है। देखो ये क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, और बाकी हम लोगों को इसको पूरा फिल कर देना है। साइड से फिल नहीं करना है, बाकी बीच में जो भी ब्लॉक्स है वो पूरा फिल कर देने का है। अभी मैं फटाफट से ये सारे ब्लॉक्स फिल कर लेता हूँ ऊपर तक, फिर तुम लोगों को दिखाता हूँ। ये देखो मैंने सारे ब्लॉक्स फिल कर दिए, अभी अपना पूरा बेस बन चुका है। अब मेन हम लोगों को जो बचता है काम वो होता है हमारा Farm बनाना। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे नीचे Farm बनाने वाले हैं और उसके लिए भी वाटर सोर्स ऐसा बनाएंगे कि वो दिखने ही नहीं वाला है। ये जो पूरा अपना घर दिख रहा है उसके नीचे अपना Farm आने वाला है। तो अभी यहाँ पे हम लोग फटाफट से लैडर लगा लेते हैं और उसके बाद अपना Farm का काम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ऊपर जाने के लिए लैडर भी लग चुकी है। अब मैं जल्दी जल्दी से Farm बनाना शुरू करता हूँ। यहाँ पे हम लोगों को सबसे पहले तो वाटर सोर्स भी बनाना है। तो इसके लिए क्या करना है पता है, देखो ये डर्ट ब्लॉक निकालो और जो हमारा पिलर था ना उसके नीचे का भी डर्ट ब्लॉक निकालो और वहाँ पे वाटर सोर्स बना दो, देख रहे हो इस तरह। और यहाँ पे मैं फिर से ये ग्रास ब्लॉक से कवर कर लेता हूँ। तो अभी मैं क्रिएटिव में हूँ इसलिए ग्रास ब्लॉक यूज़ कर रहा हूँ। तुम लोग सर्वाइवल में बनाओगे तो इसको डर्ट ब्लॉक से ही कवर करना है। और वैसे ही हम लोग Farm बनाने वाले हैं तो वो ग्रास ब्लॉक लगाओ या डर्ट ब्लॉक, कुछ पता तो चलने ही नहीं वाला है। अभी फटाफट से यहाँ पे भी हम लोग एक वाटर सोर्स बनाते हैं और इसको बंद कर देते हैं। मतलब वाटर सोर्स तो रहेगा पर हम लोग दिखेगा नहीं किसी को भी। अब यहाँ से मैं फटाफट से Farm को तैयार कर लेता हूँ और पूरे सीड्स लगा देता हूँ। तो जो चाहिए तुम लोग यहाँ पे सीड्स लगा सकते हो। मैं वीट और कैरेट लगा रहा हूँ क्योंकि वही सबसे ज़्यादा यूजफुल है यहाँ पे। ट्रेडिंग में भी बहुत काम आता है और कैरेट से तुम लोगों को पता ही है कितना जल्दी हेल्थ बढ़ती है। यहाँ पे एंड में कंपोस्टर लगा देना, तो ताकि अगर तुम लोग इसको सर्वाइवल में बनाओगे तो विलेजर्स काम करते रह जाएंगे। अब हम लोग इंटीरियर का काम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो ये वाली चीज़ है ना, ये सारे ब्लॉक्स तुम लोगों को निकालने। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, फर्नेस या फिर ब्लास्ट फर्नेस ये सब लगा रहा हूँ। और च-, थोड़ा सा अपना जो फूड कलेक्ट होगा उसके लिए भी स्टोरेज के लिए जगह बना रहा हूँ।
ये सारी की सारी चीज़ें तुम लोग आराम से सर्वाइवल में बना सकते हो। और अगर हम लोग कुक्ड फूड खाते हैं तो ज़्यादा हेल्थ बढ़ती है, तुम लोगों को पता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे स्मोकर और ये सब चीज़ें लगाई है। तुम लोग चाहते हो तो यहाँ पे क्राफ्टिंग टेबल रख सकते हो, जिससे जैसे ही तुम लोगों को वीट मिलेगा तुम लोग उससे ब्रेड बना सकते हो, समझो। जो भी तुम लोगों को पसंद आएगा तुम लोग कर सकते हो। मैं बस तुम लोगों को एक छोटी सी आइडिया देने के लिए यहाँ पे जैसा मुझे पसंद है वैसा बना रहा हूँ। और तुम लोग इस घर को एक ही कलर में भी बना सकते हो, इसको तुम लोग पूरा कोबाल्ट स्टोन से बना सकते हो, जो भी तुम लोगों को पसंद है। अब यहाँ पे एक लैंटर्न लगा देते हैं ताकि ऐसा नहीं लगे कि नीचे Farm में लाइट ही नहीं हो। चलो अभी ऊपर का मेन जो इंटीरियर है उस पर हम लोगों को काम करना है। तो यहाँ पे देखो हम लोगों को ट्रैप डोर्स लेने और कुछ इस तरह से लगाने। तो यहाँ पे मैं पहले नीचे जगह बना लेता हूँ, क्योंकि उसके बिना तो मैं बाहर ट्रैप डोर लगा नहीं पाऊंगा। क्योंकि ट्रैप, ट्रैप डोर अगर एक दूसरे के आसपास लगाने हो तो तुम लोगों को पता है कि हम लोगों को शिफ्ट दबा के ये करना पड़ता है, वरना ट्रैप डोर लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बार बार दूसरा वाला ट्रैप डोर खुलता रह जाएगा। और जिन लोगों को नहीं पता तो उनके लिए ये टिप है कि तुम लोग शिफ्ट दबा के एक दूसरे के आसपास ट्रैप डोर्स लगा सकते हो। अभी मैं फटाफट से बाहर की तरफ ट्रैप डोर लगाता हूँ, क्योंकि हम लोगों को क्या करना है, इन ट्रैप डोर को ऐसे जगह खोलना है ताकि वो एक बॉर्डर लगे अपने घर के पार। इसीलिए मैंने ये आइडिया लगाया। देखो ये ऐसा कुछ हम लोगों को करना है। अब वैसे ही मैं दूसरे साइड भी कर लेता हूँ फटाफट से। चलो अभी यहाँ पे हम लोग ने दूसरे साइड भी इसको कंप्लीट कर लिया है। मैं थोड़ा दूर से तुम लोगों को दिखा रहा हूँ ये कैसे दिखता है। ये देखो अभी यहाँ से फटाफट से ये सारे ट्रैप डोर मैं तोड़ देता हूँ। मैंने सेम टेक्निक यूज़ करके इस तरफ भी लगाया है। और अभी हम लोगों को बस ऊपर के घर का इंटीरियर बाकी है। यहाँ पे मैंने फर्नेस लगा दिया है, उसके पास में मैं क्राफ्टिंग टेबल लगा रहा हूँ, क्योंकि फर्नेस और क्राफ्टिंग टेबल का सबसे ज़्यादा काम आता है। अब यहाँ पे हम लोग एक बुक शेल्फ लगा देते हैं और आसपास ऐसी छोटी मोटी चीज़ें रख के मैं डेकोरेट कर लेता हूँ, क्योंकि तुम लोग देखो अभी तुम लोग अपना घर बनाओगे, जैसा तुम लोगों को पसंद है वैसी चीज़ें तुम लोग यहाँ पे रख सकते हो। अभी जो जो चीज़ें मेरे पास है वो मैं लगा रहा हूँ, तुम लोग अपने घर को अपनी तरफ से डेकोरेट कर सकते हो, पर तुम लोगों को एक छोटा सा आइडिया है, इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत डेकोरेशन कर रहा हूँ। वैसे तो ये घर बहुत बढ़िया लग रहा है, तुम लोग इसको सर्वाइवल में बहुत ईजीली बना सकते हो। अभी यहाँ पे थोड़ा ऊपर भी हम लोग स्टोरेज के लिए जगह बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं चेस्ट नहीं रख रहा हूँ, क्योंकि चेस्ट से तुम लोगों को पता है कि ऊपर जगह रखनी पड़ेगी तो ही वो खुल सकते हैं। अभी यहाँ पे भी आर्मर स्टैंड में फटाफट से आर्मर रख देता हूँ, जल्दी जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा। और ये बस इंटीरियर बाकी है, वो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। तब तक यार दोस्तों अगर तुमने इस video को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से जाके इस video को लाइक करो यार, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए ऐसी बढ़िया शानदार शानदार घर लेके आता रहूंगा और अलग अलग मशीन भी तुम लोगों को बना के दिखाता हूँ मैं। तुम लोगों को जो भी मशीन पसंद है मुझे comment करके ज़रूर बताना, मैं वो भी तुम लोगों के लिए बनाता रहूँगा। तुम में से जो भी लोग आज पहली बार हमारे चैनल पे आए और तुम लोगों को ऐसी वीडियोस पसंद आती है तो दोस्तों तुम लोग अपना प्यार दिखा सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। अभी ये देखो दूर से हमारा घर कितना बढ़िया लग रहा है, है कि नहीं? बहुत ईजी सा पर बढ़िया दिखने वाला Wooden House, जिसको तुम सभी लोग अपने survival world में बहुत ईजीली बना सकते हो।
तो और दोस्तों इसी बात के साथ आज का video तो बस हम लोग यही तक रखने वाले हैं। मैं तुम लोगों को मिलूंगा ऐसी एक और नए video में जिसमें हम लोग कुछ और बढ़िया चीज़ बना रहे होंगे। पर तब तक के लिए बाय बाय।